नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है, वही जानकारी दी जाती है जो पूर्णतः सही और सटीक होती है। आज है तेईस दिसंबर, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात करेंगे टॉप न्यूज़ के बारे में। कोरोना की महामारी देश में फैल रही है, यह बात किसी से छुपी नहीं है। कई कोरोना के वेरिएंट हैं और यह भी बताया जा रहा है कि जो भी वेरिएंट सामने आ रहे हैं वह चीन से आ रहे हैं, चीन के माध्यम से भारत में प्रवेश कर रहे हैं। कोई व्यक्ति चीन में जाता है, वहाँ से कोरोना वेरिएंट लेकर आता है। आपको मालूम होना चाहिए कोरोना की उत्पत्ति भी चीन से हुई है, ऐसा नहीं कि भारत में इसकी उत्पत्ति हुई है। जिम्मेदार चीन है। सवाल है, चुनाव से छः से बारह महीने पहले कोरोना की उत्पत्ति कैसे हो जाती है? क्या कोरोना महामारी के दौरान जिस तरह से पहले प्रतिबंध लगे थे, क्या अब भी प्रतिबंध लग सकते हैं? इस पर बात करेंगे, पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। nikay chunav पर रोक जारी रहेगा, आज सुनवाई है। अगर आज सुनवाई हो जाता है तो क्या होगा, नहीं होता है तो क्या होगा? nikay chunav को लेकर जो आज सूचना जारी होनी है, कब तक जारी होगा? ओबीसी मुद्दे पर आज कोर्ट में क्या हो सकता है, इस पर बात करेंगे, पूरी जानकारी देंगे, मामला क्या है। bharatjodoyatra से बीजेपी डर गई है क्या? क्योंकि बीजेपी के द्वारा bharatjodoyatra रोकने की बात कही जा रही है। देखिए, बीजेपी कहती है bharatjodoyatra से बीजेपी पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बीजेपी हमेशा मजबूत पार्टी है, मजबूत पार्टी रहेगी। bharatjodoyatra में भीड़ नहीं हो रहा है। जो आखिर भीड़ नहीं हो रहा है तो बीजेपी के मंत्री के द्वारा आखिरकार राहुल गांधी को पत्र क्यों लिखा गया कि bharatjodoyatra रोक दिया जाए और bharatjodoyatra में भीड़ हो रहा है, कोरोना के प्रोटोकॉल का पालन नहीं हो पा रहा है, कोरोना के नियमों का उल्लंघन हो रहा है, इससे जन अहित हो सकता है और लोगों को दिक्कतें हो सकती हैं, कोरोना की महामारी फैल सकती है। पूरी जानकारी दूंगा, क्या है माजरा, क्या ऐसा लगता कि बीजेपी 2022 में जो भी चुनाव हुए या 2023 में जो भी चुनाव होने वाले हैं या 24 का लोकसभा, लोकसभा चुनाव जो होने वाला है उससे घबराई हुई है? क्या बीजेपी के हाथ से सत्ता जा सकती है? और बीजेपी को यह पता है अगर देश में कोई भी परिवर्तन ला सकता है और कोई केंद्र में बैठ सकता है वह कांग्रेस है, उसके अलावा कोई विकल्प नहीं है। कांग्रेस के अलावा कोई विकल्प नहीं है। अगर बीजेपी सत्ता से आउट होती है तो कांग्रेस ही आउट कर सकती है, इसके अलावा कोई आउट नहीं कर सकता है। तो इस पर पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा।
मोदी जी के द्वारा चेतावनी दी गई है कोरोना प्रोटोकॉल को लेकर, कोरोना की महामारी को लेकर। इस पर बात करेंगे। सरकारी स्कूलों में छुट्टी का आदेश जारी कर दिया गया है, किस तारीख से किस तारीख तक छुट्टी रहेगा, क्यों छुट्टी किया गया है, इस पर बात करेंगे। आउटसोर्सिंग पर भर्ती ना हो, परमानेंट भर्ती हो, ऐसा कोर्ट ने कहा, किस बात पर कहा, इस पर बात करेंगे। जेई एडवांस परीक्षा तिथि और आवेदन तिथि को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर करें, सभी ग्रुपों में शेयर करें, जिससे सभी को सही सटीक जानकारी मिल सके। अगर आप शेयर करेंगे तो सब्सक्राइबर इंक्रीज होंगे, लोग हमसे जुड़ेंगे और आपको ऑथेंटिक से ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाएगा। पहली खबर के बारे में बात कर लेते हैं, जेई एडवांस को लेकर है। मैं आपको बता दूं, जेई एडवांस 2023 4 जून को रजिस्ट्रेशन 30 अप्रैल से होगा। आपको बताना चाहता हूं, IIT, IISc Bengaluru, IISST, IISER में दाखिले के लिए जेई एडवांस 2023 4 जून को होगी। आईआईटी गुवाहाटी ने इसका शेड्यूल जारी कर दिया है। पहला पेपर सुबह 9 से 12 बजे तक होगा और दूसरा पेपर दोपहर ढाई बजे से 5 बजे तक होगा। जेईई मेन 2023 के मेरिट से शीर्ष ढाई लाख सफल उम्मीदवार इसमें भाग ले सकेंगे, जो कि अब तक की सबसे बड़ी खबर है। 30 अप्रैल को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। 5 मई शाम 5 बजे तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फीस जमा करनी होगी। सामान्य उम्मीदवारों को उनतीस सौ रुपये और सभी वर्ग के छात्रों के लिए चौदह सौ पचास रुपये फीस निर्धारित किया गया है। ओबीसी आरक्षण को लेकर बात करते हैं। देखिए, nikay chunav होने वाला है, लेकिन मामला कोर्ट में चला गया है। आखिरकार क्या है मामला और किस मामले पर बहस हो रही है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यूपी में प्रस्तावित nikay chunav में ओबीसी आरक्षण को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में गुरुवार को भी सुनवाई हो सकी हो सकी। लखनऊ खंडपीठ में सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का पालन न करने के मामले को लेकर कई याचिकाएं दाखिल हैं। ओबीसी आरक्षण पर गुरुवार को सुनवाई नहीं होने के कारण अधिसूचना पर रोक जारी है। शुक्रवार को इस केस की सुनवाई होगी। देखना होगा क्या होता है। अगर आज कोई डिसीजन नहीं आ पाता है तो सुनवाई जनवरी माह में होगी। और मैं आपको बताना चाहता हूं, जब जनवरी माह में सुनवाई होगी तो nikay chunav में विलंब होगा, यानी कि nikay chunav में अभी देरी है, अभी अधिसूचना में देरी हो सकती है अगर कोई डिसीजन आज नहीं आता है तो। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ में जस्टिस देवेंद्र कुमार उपाध्याय एवं जस्टिस सौरभ लवनिया की बेंच में nikay chunav में ओबीसी आरक्षण को लेकर दायर याचिका पर समयाभाव के कारण गुरुवार को तय समय पर सुनवाई नहीं हो सकी। इस केस में कोर्ट अब शुक्रवार को सुनवाई करेगा, तब तक अधिसूचना पर रोक रहेगा।
मैं आपको बता दूं, जितने भी वकील हैं बहुत होनहार हैं, और मैं आपको बताना तो जितने भी वकील तर्क दे रहे हैं, एक से एक महत्वपूर्ण तर्क दे रहे हैं। nikay chunav में ओबीसी आरक्षण के मामले में वैभव पांडे सहित तमाम याचिकाकर्ताओं की अलग-अलग दाखिल जनहित याचिकाओं पर एक साथ सुनवाई शुक्रवार को होगी। याचिकाकर्ताओं का तर्क है कि सुप्रीम कोर्ट के ओबीसी आरक्षण को लेकर ट्रिपल टेस्ट फार्मूला के अनुपालन में सरकार को एक डेडिकेट कमीशन बनाना चाहिए। वहीं राज्य सरकार का कहना है कि उसने रैपिड सर्वे कराया था, अतः वह मैकेनिज्म उतना अच्छा है जितना कि सुप्रीम कोर्ट का सुझाया गया ट्रिपल टेस्ट फार्मूला है। तो देखना होगा आज क्या होता है। वैसे मैं कोई आदेश नहीं दे सकता क्योंकि मैं कोर्ट का जज नहीं हूं, लेकिन इतना बता सकता हूं, अगर आज कोई आदेश नहीं आता तो ये मामला जनवरी 2023 तक खिंच जाएगा। राहुल गांधी की bharat jodo yatra, देश में कोरोना की महामारी धीरे धीरे बढ़ रही है। क्या कोरोना की महामारी का जो जिक्र हो रहा है वह bharat jodo yatra को रोकने के लिए हो रहा है? मैं आपको बताना चाहता हूं कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने bharat jodo yatra रोकने से इनकार कर दिया है। हरियाणा के नूह में गुरुवार को उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार यात्रा रोकने के लिए बहाने ढूंढ रही है। वे एक नया तरीका लेकर आए हैं, लेकिन हमारी यात्रा कश्मीर तक जाएगी। देखिए मामला कहां पर गंभीर हुआ। देखिए, अगर bharat jodo yatra रुकता है तो क्या बीजेपी की जितनी भी रैलियां हैं, जितनी भी जनसभाएं हो रही है, जो जो बीजेपी के द्वारा किया जा रहा है, क्या वह नहीं रुकना चाहिए? अगर बीजेपी यात्रा रैली सब रोक दे और कड़ाई से कोरोना का पालन करवाए तो bharat jodo yatra अपने आप रुक जाएगा। लेकिन bharat jodo yatra को रोककर और बीजेपी के द्वारा rajasthan में रैली किया जाए, मध्य प्रदेश में रैली किया जाए, तो कहां तक उचित है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या bharat jodo yatra को रोक देना चाहिए और बीजेपी की जितनी भी रैलियां हो रही है उसे चालू रहना चाहिए? आपकी राय हमारे लिए कमेंट बॉक्स में जरूरी है। आप जो बताएंगे लोग वही पढ़ेंगे, समझेंगे। मैं तो समझा ही रहा हूं, लेकिन आपका भी मत जरूरी है, क्योंकि 2024 का जो चुनाव है, लोकसभा चुनाव है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और 2024 में बड़ा परिवर्तन होने के आसार दिख रहे हैं। कई मुद्दे कांग्रेस के पास हैं, बेरोजगारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, इत्यादि मुद्दे जो है कांग्रेस के पास है। अगर कांग्रेस इसे भुना नहीं पाती है तो कांग्रेस की गलती है, कांग्रेस की कमी है, कांग्रेस की कमजोरी है। लेकिन अगर bharat jodo yatra से कांग्रेस को फायदा नहीं हो रहा है, bharat jodo yatra में अगर भीड़ नहीं हो रही है, तो आखिरकार बीजेपी के मंत्री के द्वारा नोटिस जारी करके यह क्यों कहा जा रहा है कि bharat jodo yatra रोक दिया जाए, क्योंकि bharat jodo yatra में जो भीड़ हो रही है उससे जो है कोरोना की महामारी फैल सकती है, प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। लेकिन bharat jodo yatra में यात्रियों के लिए प्रोटोकॉल का, प्रोटो, प्रोटोकॉल का पालन किया जाए, क्या आपकी जो रैली में भीड़ हो रही है, आप जो रैली कर रहे हैं उसमें प्रोटोकॉल का पालन नहीं होना चाहिए? कमेंट बॉक्स में बताना, क्या सभी की रैलियां रुकनी चाहिए या केवल कांग्रेस की रैली रुकनी चाहिए? कमेंट बॉक्स में आपकी राय हमारे लिए महत्वपूर्ण है, आप जो कहेंगे वही सही है। अगली अपडेट है, नहीं जारी हो सकेगी अधिसूचना, आज सुनवाई। देखिए, मैं अभी आपको बताया हूं कि अधिसूचना क्यों जारी नहीं हो पाएगी, रीजन मैं बता दिया हूं और उस रीजन के अनुसार कार्य होगा। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि चुनाव थोड़ा डिले होगा। चुनाव में डिले होने के कई कारण हैं। कोर्ट में मामला ओबीसी का लंबित है। फाइनल डिसीजन आज आ पाने की संभावना नहीं है। अगर आज आता है तो अधिसूचना जारी होगा, नहीं आता तो जनवरी माह में अधिसूचना जारी होने की संभावनाएं दिख रही है और जो रोक लगी है वह निरंतर लगी रहेगी। अगली अपडेट है, राहत, सीएनजी पीएनजी की घट सकती है कीमतें, प्राकृतिक गैस की कीमतें घटाने के लिए कैबिनेट का प्रस्ताव तैयार। तो दोस्तों, चौदह प्रतिशत उत्पाद शुल्क वसूलता है केंद्र सीएनजी पर, जिसमें कमी करके महंगाई को कम किया जा सकता है। अगली अपडेट है सरकारी स्कूलों को लेकर। सरकारी स्कूलों में एक से पंद्रह जनवरी तक रहेंगे शीतकालीन अवकाश। पहली से आठवीं तक के स्कूल बंद रहेंगे। नौवीं से बारहवीं तक के छात्र परीक्षा के लिए होंगे तैयार। तो दोस्तों, साफ साफ स्पष्ट कर दिया कि एक से आठ तक स्कूल एक जनवरी से पंद्रह जनवरी तक क्लोज किए जाते हैं। बाकी जो स्कूल है नौवीं से बारहवीं तक, वे परीक्षा की तैयारी कराएंगे और स्कूल नहीं बंद होंगे। स्पष्ट आज के समाचार पत्र में बताया गया है। अगली अपडेट है आउटसोर्सिंग की भर्ती को लेकर। वर्तमान सरकार आउटसोर्सिंग पर ज़्यादा फोकस करती है, यह बात किसी से छुपी नहीं है। आउटसोर्सिंग संविदा, आउटसोर्सिंग संविदा, और इसका विरोध अभ्यर्थी करते हैं, प्रतियोगी छात्र करते हैं, लेकिन सरकार टस से मस नहीं होती, सरकार सुनने को तैयार है। कोर्ट ने वही बात आज रिपीट कर दिया है जो अभ्यर्थी प्रतियोगी छात्र चाहते हैं। आपको बता दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने कर्मचारियों की कमी पर कहा कि आज कैबिनेट की बैठक में नियमावली को मंजूरी मिलने की उम्मीद है। आयोग के जरिए शीघ्र नियुक्ति की जाएगी। इस पर कोर्ट ने कहा कि आउटसोर्सिंग से काम नहीं चलेगा। कोर्ट में महत्वपूर्ण दस्तावेज की जवाबदेही है, स्थायी स्टाफ रखा जाए, यह तय कर लें कि किस तरह भर्ती करेंगे। पूर्व में जो हलफनामे दाखिल हुए उसमें आउटसोर्सिंग या संविदा स्टाफ रखने की बात है। कोर्ट ने मुख्य सचिव को ग्रामीण अभियंत्रण सेवा विभाग की करतूत दिखाई।
कहा कि अधिशासी अभियंता ने आदेश का पालन नहीं किया। अवमानना कार्यवाही में माफी के बाद सितंबर 2022 में आदेश पालन का आश्वासन दिया और नवंबर 2022 में विशेष अपील दाखिल की। दोस्तों, कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है, जो भी भर्तियां हों परमानेंट हों और आउटसोर्सिंग और संविदा से काम नहीं चलता है। आउटसोर्सिंग संविदा कुछ दिन के लिए होनी चाहिए, लेकिन परमानेंट भर्ती जो है साठ साल यानी कि कुछ समय के लिए होनी चाहिए, ज़्यादा समय के लिए होनी है। देखिए आउटसोर्सिंग क्या होता है, जब कम वेतन मिलता है तो वक्त कर्मचारी उतने ढंग से काम नहीं करते हैं। जो संविदा पर कार्य करता है, जो आउटसोर्सिंग पर कार्य करता है, वो लापरवाही से कार्य करता है। लेकिन परमानेंट भर्ती में इस बात का डर होता है कि नौकरी न चली जाए, तो कितनों भी हो तो आउटसोर्सिंग और संविदा से बेहतर काम जो है परमानेंट वाले करते हैं, इसलिए परमानेंट भर्ती हमेशा होने हमेशा होना चाहिए। क्या सरकार परमानेंट भर्ती करेगी? कमेंट बॉक्स में बताना सरकार की मंशा क्या है, आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एक और महत्वपूर्ण जानकारी है, बेफिक्री छोड़ें, जांच बढ़ाएं, कड़ी निगरानी रखें, ऐसा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कहना है। कोरोना पर उच्च स्तरीय बैठक में बोले प्रधानमंत्री मोदी, दवाओं की उपलब्धता और कीमतों पर रखें नज़र। तो सवाल है, क्या कोरोना की महामारी धीरे धीरे करके आगे बढ़ जाएगी? क्या रेल पर प्रतिबंध लग जाएगा? जो वाहन चल रहे यातायात पर रोक लगेगी? मैं आपको बता दूं, ऐसी कोई उम्मीद अभी नहीं है। रेल पर जो रोक लगने की बात कई चैनलों के माध्यम से दिखाई जा रही है, youtube channel के माध्यम से दिखाई जा रही है, उस पर आपको विश्वास नहीं करना। अभी ऐसी कोई महामारी नहीं आई है, इतनी बड़ी महामारी नहीं है कि सभी पर प्रतिबंध कर दिया जाए, आवागमन बाधित कर दिया जाए। आपको घबराने की एक भी प्रतिशत आवश्यकता नहीं। जो वर्क आप कर रहे हैं निश्चित रूप से सावधानी पूर्वक करते रहिए, क्योंकि कोरोना की महामारी है, कोरोना फैल सकता है, इसलिए आपको प्रोटोकॉल का पालन करते हुए अपने वर्क को अंजाम देना, अपने वर्क को करना है। तो आपको किसी को घबराने की आवश्यकता नहीं है। तो इसी प्रकार की सही सटीक जानकारी अगर आपको प्रतिदिन चाहिए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें सभी ग्रुपों में। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें। टेलीग्राम चैनल से जाकर जुड़ जाएं, टेलीग्राम पर जाइए, Rcn News Today सर्च करिए, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए, देखने के लिए दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।